हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएँगे बिल्कुल चटपटा नाश्ता। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ मैं ले रही हूँ दो कटोरी मैदा और इसमें मिलाएँगे एक चम्मच अजवाइन, इसे अच्छी तरह से क्रश कर लिए, इसे भी डाल देंगे। और इसमें मिलाएँगे एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल और इसमें मिलाएँगे आधा चम्मच से भी कम नमक। नमक थोड़ा कम ही लेंगे। और अब सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक मुलायम आटा तैयार कर लेंगे। हमें इसे सख्त नहीं बनाना है, इसे रोटी के आटा जैसा ही मुलायम इस आटे को तैयार करना है। तो यहाँ आटा को अच्छी तरह से मिला लिए हैं और इसे 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे ताकि हमारा आटा अच्छी तरह से सेट हो जाए। और तब तक हम इसका एक स्टफिंग बना लेते हैं। तो यहाँ कढ़ाई अच्छी तरह से गर्म हो गया है तो उसमें डालेंगे दो चम्मच के लगभग सरसों तेल। आपको जो भी तेल पसंद हो आप वही तेल इस्तेमाल करें। मैं यहाँ सरसों का तेल ही ले रही हूँ। और इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा अच्छी तरह से चटक गया है तो यहाँ डालेंगे बारीक कटा हुआ दो बड़े साइज का प्याज। इसे एक बार अच्छी तरह से चला लेंगे। और अब डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ दो तीन हरी मिर्च, तीखा जैसा आप लेते हो उसी हिसाब से लीजिएगा। दो मिनट तक प्याज और मिर्चा को अच्छी तरह से भून लेंगे। और यहीं पे डाल रहे हैं एक चम्मच मूंगफली, इसे भी इसी में अच्छी तरह से भून लेंगे। वैसे तो यहाँ पे हरे मटर ही यूज करते हैं, लेकिन अभी हरा मटर नहीं है इसलिए मूंगफली ही इस्तेमाल कर रही हूँ। ये चटपटा नाश्ता घर के बेसिक सामानों से ही बन रहा है, तो यहाँ मैं मूंगफली ही इस्तेमाल कर रही हूँ। और यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिक्स मसाला और एक बार इन सबको अच्छी तरह से चला लेंगे। मसाला भूनते समय और डालते समय फ्लेम को बिल्कुल ही लो रखेंगे। और यहीं पे डालेंगे चार उबले हुए मीडियम साइज़ के आलू और इसे भी इसी में अच्छी तरह से भून लेंगे।
तो यहाँ पूरी अच्छी तरह से आलू और मसालों को मिक्स कर लेंगे और अब डालेंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक। नमक थोड़ा कम ही लेंगे क्योंकि आटा में भी नमक है। तो अब फिर से एक बार सबको मिक्स कर लेते हैं। और अब मिलाएँगे इसमें थोड़ा सा गरम मसाला। अगर आपके पास धनिया पत्ता हो तो आप हरा धनिया पत्ता ही डालें। मैं यहाँ फ़िलहाल गरम मसाला ही यूज कर रही हूँ। तो ये आलू मसाला बन के तैयार हो गया है। तो इसे ठंडा करने के लिए इसे निकाल लेते हैं। और यहाँ 10 मिनट हो गया है और हमारा ये आटा भी अच्छी तरह से सेट हो गया है। तो इसे एक बार अच्छी तरह से मिला लेते हैं। ये बिल्कुल सॉफ्ट तैयार हुआ है ये आटा।
तो यहाँ ले रहे हैं एक छोटी कटोरी में एक चम्मच मैदा और उसमें डालेंगे
चार चम्मच रिफाइंड ऑयल।
और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल इस तरह का एक साटा तैयार करेंगे। तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से अब मिक्स हो गया है। तो इसे एक किनारे रख देते। तो अब बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ अब आटे का छोटा-छोटा गोला बना लेंगे।
तो यहाँ सारे गोले बना लिए हैं। तो एक एक करके सभी गोले को बेल लेंगे और इसे रोटी से भी पतला बेल लेंगे।
तो इस तरह से सारी रोटियों को बेल लेंगे, जितना हो सके उतना पतला बेलेंगे। तो इसी तरह से सारी रोटियों को बेल लेंगे और एक पर एक इसी तरह रख देंगे। उसके नीचे थोड़ा सा मैदा छिड़क देंगे ताकि ये सटे ना। तो यहाँ सभी रोटियों को बना लिए हैं और ये हमारी दस रोटियाँ बन के तैयार हुई हैं। तो अब एक सीट लेंगे और उसके ऊपर ये जो हमने साटा बनाकर रखा था और उसे अब लगाएँगे। तो पूरे सीट्स पे अच्छी तरह से ये साटा लगा देंगे, ये कहीं से भी छूटे ना। तो इसे हाथ से ही मैं यहाँ फैला दे रही हूँ।
अच्छी तरह से साटा लग गया है तो इसमें थोड़ा सा मैदा छिड़क दूँगी और इसके ऊपर से दूसरा सीड्स भी रखकर इसी तरह से साटा लगा देंगे। तो दूसरे सीड्स पे भी अच्छी तरह से साटा लग गया और इसके ऊपर भी सूखा मैदा छिड़क देंगे और इसी तरह से सभी रोटियों को एक पर एक करके साटा लगाकर मैदा छिड़क देंगे। सभी सीड्स पे साटा लग जाने से अब ये एक मोटी रोटी बनके तैयार हो गई है। तो इसके ऊपर भी अच्छी तरह से साटा लगा देंगे और उसके ऊपर भी सूखा मैदा छिड़क देंगे और अब धीरे से उठाकर इसे थोड़ा सा दबाकर इसका एक रोल तैयार कर लेंगे। हल्के हाथ से दबाकर इसका रोल तैयार करेंगे। इसमें बिल्कुल भी एयर नहीं होना चाहिए और इसे एक बार टैप करके घुमा लेंगे, ये आपस में अच्छी तरह से चिपक जाए। तो अब इसके दोनों छोर को थोड़ा-थोड़ा काट कर निकाल लेते हैं। तो अब एक-एक इंच की दूरी पर इसे काट लेंगे। तो इसी तरह एक-एक इंच की दूरी पर गोले काट लेंगे। तो अब ये एक गोले में कितने सारे लेयर तैयार हो गए हैं। बनाना शुरू करते हैं। तो थोड़ा सा हथेली से इसे दबाकर चपटा कर लेंगे। तो अब एक एक गोले को हल्के हल्के हाथ से इसे बेल लेंगे। चकला पे थोड़ा सा सूखा मैदा छिड़क देंगे और हल्के हाथ से ही बेलेंगे। तो अब इसे स्क्वायर शेप में काट लेंगे।
तो जो आलू मसाला बनाकर रखे थे उसे एक चम्मच इसमें रख देंगे और इसके चारों किनारों पे थोड़ा-थोड़ा पानी लगा देंगे कि ये अच्छी तरह से चिपक जाए और तलते समय ये खुले ना। तो इसके एक छोर को पकड़कर दूसरे छोर से इस तरह से चिपका देंगे। अच्छी तरह से चिपकाएंगे कि ये खुले ना। तो इसी तरह से सभी को बना लेते हैं और यहाँ सभी को बना लिए हैं। इधर तेल गरम होने के लिए रख दिए थे, तेल गरम हो गया है। हमें तेल को ज़्यादा गरम नहीं करना है, इसे लो फ्लेम पे ही रखना है और इसे डालते ही चलाएंगे नहीं, दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। और ये जब अच्छी तरह से पक जाएगा तो ये तेल से ऊपर आ जाएगा। तो ये अब एक साइड से पक गया है तो इसे पलट लेंगे। तो इसे उलट पुलट कर दोनों तरफ से लाल होने तक सेक लेंगे और अब ये अच्छी तरह से बन गया है तो इसे अब निकाल लेते हैं। तो यहाँ बहुत सारे परतों वाला आलू पेटीज बन के तैयार हो गया है। तो बहुत सारी परतों वाली आलू पेटीज बन के तैयार हो गया है। ये बच्चे बड़े सभी इसे खाना पसंद करते हैं और इसमें बहुत सारे लेयर हैं और ये बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी बना है। इसके अंदर जो आलू मसाला भरा है वो काफ़ी टेस्टी और चटपटा है, जिससे इस नाश्ते का स्वाद और भी बढ़ गया है। तो कैसा बना है ये आलू पफ पेटीज़, तो आप सब कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आए तो एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।